नमस्कार दोस्तों, Gharelu Khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों घर में बांस का पेड़ होना फेंगसुई और वास्तु दोनों ही दृष्टि से अच्छा माना जाता है और यही वजह है कि आजकल लोग अपने घरों में इसे ज़रूर सजाते हैं। बांस का पेड़ घर में पॉजिटिव एनर्जी लाता है और स्वास्थ्य, समृद्धि, कैरियर सभी के लिए सकारात्मक प्रभाव छोड़ता है। घर या ऑफिस में यदि किसी तरह का दोष हो तो उसके निवारण में इन्हें उपयोगी समझा जाता है, लेकिन बहुत से कम लोग यह जानते हैं कि घर में कहाँ-कहाँ बांस का पौधा रखना चाहिए जिससे कि सौभाग्य बढ़ाने में ये मदद करे। जी हाँ दोस्तों, इसी के बारे में हम संपूर्ण जानकारी देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करेंगे। तो जो लोग सुख, समृद्धि और सौभाग्य प्राप्ति के लिए फेंग सुई के उपाय अपनाते हैं वो भी, और जो नहीं भी वो भी, सभी इस प्लांट को घर में सजाने या किसी को गिफ्ट करने के लिए अच्छा मानते हैं। इसे हरा भरा रखने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती और इसे पानी या मिट्टी कहीं में भी लगाया जा सकता है। बांस का पेड़ खुद लकड़ी के रूप में प्राकृतिक तत्व का प्रतीक होता है, जबकि उसके चारों तरफ बंधा लाल रिबन आग का प्रतीक होता है। जिस भी कमरे में इसे रखा जाता है वहाँ संतुलन और सुरक्षा दोनों होते हैं। ऐसे तो होम डेकोर के लिए आप बैम्बू के पौधों को किसी भी ऐसी जगह रख सकते हैं जहां लाइट पर्याप्त मात्रा में आती हो, लेकिन इनसे सर्वाधिक लाभ पाने के लिए फेंग सुई के अनुसार दो जगह रखने से इससे सबसे ज़्यादा फायदे मिलते हैं। अगर बैम्बू प्लांट को पूर्व दिशा की ओर रखा जाए तो पूरे परिवार की सेहत अच्छी रहती है और अगर इसे दक्षिण पूर्व में रखा जाए तो ये दिशा धन और समृद्धि के लिए अच्छा है। तो इस तरह बैम्बू प्लांट रखने से परिवार में धन और यश की समृद्धि होती है। आप इस पौधे को बेडरूम में भी लगा सकते हैं, इससे आपके परिवार में प्यार बढ़ेगा और सुख समृद्धि आएगी। ध्यान रखना है आपको ये बात कि ये पौधा मुरझाना नहीं चाहिए। इसे भूल कर भी टांग कर ना रखें, इससे पौधा खराब हो जाएगा और घर में निगेटिव एनर्जी आएगी। तो आप इसे कहीं भी अस्थायी जगह पे ही रखें। इसे खिड़की के पास या ऐसी जगह ना रखें जहां सीधी धूप आती हो, इससे पौधा जल जाता है और ख़राब हो जाता है। दोस्तों अब बात आती है कितनी की संख्या में इसे लगाना चाहिए। बांस की संख्या, बांस के पेड़ आप लगा रहे हो तो इसकी संख्या कितनी हो, तो शादी और प्यार के लिए दो बांस का पौधा लगाएं। लंबी उम्र, धन प्राप्ति और अच्छे स्वास्थ्य के लिए तीन बांस का, अपने कैरियर में सफलता पाने के लिए चार बांस का पेड़ लगाएं। पूरे परिवार के अच्छे स्वास्थ्य के लिए सात बांस का पेड़ लगाएं। मानसिक शांति के लिए दस बांस का पेड़ लगाएं आप।
तो दोस्तों, मैंने बांस के पेड़ लगाने के फ़ायदे के साथ साथ आप कितने बांस का पेड़ संख्या के बारे में भी बताया और उसका डायरेक्शन भी बताया कि आप किस डायरेक्शन में बांस के पेड़ को लगा सकते हैं ताकि आपको सुख समृद्धि आपके घर में आती रही। तो आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।